हेलो आपरीवान एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चनल में तो आपको याद होया कि हमेशा जो बाइनस है वो किसी भी कंट्री के जो इन्वेस्टिकेशन एजनसीज होती है या फिर वहां के जो भी law and regulations के लिए जो भी जनसीज बनाई होती है उनके साथ मिलके काम करती है बिलकुल similar step वजीरेक्स ने भी चुना है यानि कि यह अभी National Investigation Agency के साथ काम करना शुरू कर चुके है यहाँ पे दो मतलब बनते हैं, सबसे पहला तो यह है कि वजीरेक्स अभी अगर regulation bodies के साथ काम करेगा तो इससे क्या कि अभी वजीरेक्स और securely काम कर पाएगा और अपने जो operations है और भी अच्छे तरीके से कर पाएगा जिससे हमें services भी अच्छी मिलेंगी, लेकिन इसका दूसरा मतलब यह भी है कि अगर इस तरीके से अगर वजीरेक्स investigation agencies के साथ law and regulation bodies के साथ काम करते हैं, तो हमारा पुरा के पुरा data गौर्मेट के पास भी जाएगा लेकिन इसका एक बहुत अच्छा फाइदा है कि अगर बाइनेस की तरह वजीरेक्स काम करता है नेशनल बॉडिस के साथ तो इससे कहा कि यह long term तक बहुत अच्छा काम कर पाएगा और हमें services भी अच्छी दे पाएगा SNE के बार बार इसके उपर कोई ना कोई आरोप लग रहे हैं कोई ना कोई scam करने का आरोप लग रहे है तो उसी कहा कि वजीरेक्स का WRX भी अच्छा काम कर सकता है अब इसके साथ एक और रिपोर्ट सामने आए कि 65% से भी ज़्यादा जो क्राइम से क्रिप्टो करन्सिस के वो ड्रॉप हो दे जा रहे हैं अब यह जो रिपोर्ट है और उनका एक त्रीके से खात्मा हो चुका है यही करने कि अभी जो अच्छे प्रोजेक्स है वही सर्वाइव कर पाएंगे और बुल मार्केट में हमें अच्छे प्रोफिट मिल सकते हैं जो भी कॉइंट्स या किसी प्रोजेक्ट में हमने अच्छी वोडिंग्स बनाई हुई है वही हमें अच्छा प्रोफिट देने वाले हैं तो वजीरेक्स के बारे में थोड़ा और डिटेल में इस वीडियो में जानेंगे, वीडियो पुरा देखते रहे ना, अभी से लाइक करदो, चैनल पर पहली बार आए, तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल लेकर दबा लीजिए, ताके आप तक आने वाले वीडियो की चाहरा था, आपको साथ डिटेल्स देना चाहरा था, लेकिन दे नहीं पाया, तो 6 जुलाई कोई इन्वेस्टिकेशन आफ क्रिप्टर क्रेंसिस के उपर दो सेशन्स किया गेते, दो प्रोग्रेम्स किया गेते, जिसमें जो इंडस्टिज एक्सपर्ट्स हैं, जैसे के मु क्रिप्टर कृइशन जुडेल्स को भी पता चले की एक्टडेल्स में करिप्टर क्रेंसिस है क्या है, और यह किस fak passions काम करती है, तो पहली बार ऐसे वह हो और ऑन खरता है और यम बात करें रेक्ट की बात करें, ऐसे हमने कुछ ना कुछ वर्ड्स यूज़ करते हैं, बुल रन, बेर मार्केट या ऐसे कितने भी वर्ड्स हैं, उन सभी वर्ड्स की या फिर टर्मिनॉलजी उनको समझाई गई, इसी के साथ वॉलेट्स को सर्च करना, ओपन सॉर्स वेबसाइट्स को को एक्सेस करना, या फिर उनके ऊपर ट्राजेक्शुन को चेक करना, क्रिप्टो क्रिप्टो क्रनसी के ऊपर सीजर, gekैसे कि यpunkे जा सकते हैं, यह बताया गया, इन्वैस्टीकीशन बताइगी, कि वॉलेट्स को किस रिके से investigate करने crypto currency exchanges के operations किस तरीके से काम करते हैं transactions किस तरीके से होती है यह सब कुछ बतायागा टेखनीकल तौर पर अगर हम legal के हिसाफ से देखें तो honorable supreme court का जो decision था इंटरनेट को लेकर या फिर mobile association of India का या फिर डिजर्ब bank of India का वो सब कुछ बताया गया criminal procedures बतायेगे इसी के साथ intermediaries कैसे involved रहते है crypto currencies में यहाँ पर legalities क्या क्या यह बताया गया और compliance की बात करेगी कि KYC हमेशा हर एक exchange के उपर होती है PMLA का खास जहां रखा जाता यानि कि prevention of money laundry जिसकी वज़े से कोई भी money laundering नहीं कर पाता crypto currencies में तो अभी बहुत से क्योर्टी बढ़ चुकी है crypto currencies में खास करें इंडिया में जो कि पहले एक्जिस्ट नहीं करती थी इसी के साथ दूसरी session में कुछ और चीज़ों की बात करेगी जैसे के वजिरेक्स exchange की जो ongoing या फिर investigations जो पहले हो चुकी है उसका बताया गया fake all centers की बात करेगी crypto currencies के यहां से जो भी money lottery करी जाती है terror funding करी जाती है वो crypto currencies में बहुत बड़े हिस्से में होती है खास कर किसी wallet के द्वारा payments करी जाती है किसी और countries में और यह सब कुछ बिलकुल clearly बताया गया government को ता government agencies को ताके वो भी इन चीजों को और भी clearly और और भी अच्छे तरीके से handle कर पाएं आने वाले समय के अंदर तो investigation of cryptocurrencies को आप ऐसा मान लो कि इस session के बाद हमारी जो government की national investigation agency है वो इस चीज को समझ चुकिया और उनको भी पता है कि कैसे investigation करनी है हर एक चीज उनको समझ आ चुकी है आज नहीं तो कल अगर कोई भी crime करता है जिसकी वज़े से हमारा भी बहुत बड़ा loss होता है तो वो loss अभी नहीं होगा और वैसे भी all over the world diagram बात करें तो पैंसेट परसेंट से भी ज़्यादा जितने भी crypto crimes थे वो कम हो चुकी है तो यह खास कर 2023 की बात करी जा रही है कि 2023 में ये कम होने के साथ साथ अभी क्या कि जो अच्छे project से वो भी बहुत अच्छा perform करना शुरू कर चुकी है लेकिर यहाँ पर जो decline सबसे ज़्यादा आया है वो जैसे की hacks होगे, malware होगे, इन में आया है, dark net markets की बात करें या फिर child abuse material, fraud shops, cyber criminal administration, scams, ransomware, इन सभी में एक बहुत अच्छा decline है तो सब total बहुत ही बड़ा बनता है, अगर हम इन सब का total करते हैं तो, और सबसे ज़्यादा जो decline है वो scams में है, अब scams में crypto crisis भी बहुत जदा involved रहती है, और यही companies जो बड़ी-बड़ी scam करते हैं, यही बहुत ही तेज़ी से अभी disappear होती जारी है, यानके बिल्कुल खत्म होती जारी है, पूरे वर्ल्ड में से, अब बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट से, जैसे की geo.com, orbit shop है, matauza.com है, vdlook.io है, crypto crown.vip, ऐसे कई सारे प्रोजेक्ट साहिते हैं जिन्नोंने बहुत ज़दा पैसा कटा किया है, लेकिन अभी जो नया analysis आया है, उसके basis पर हम यही समझ प बहुत ही बड़ी गेम खेलते हैं, यानि कि अभी बहुत ही ज़दा पैसा लूट रहे हैं, तो ransomware अभी कम नहीं हुए, crypto currencies based जो scams है, वो पहले से कम हो चुकी है, तो अगर ऐसा लगातार चलता रहेगा, तो जितनी भी governments है, जितने भी central banks है, countries के, उनका विश्वास और भी बड़ेगा crypto currencies में, यही कारण है कि हम यही बोल सकते हैं, कि 2023 हमारे लिए बहुत अच्छा साल है, जिसमें बुरे projects पीछे रहे चुके हैं, और अच्छे projects आगे आ रहे हैं, और यही हमें अच्छा profit भी देने वाले हैं, एक आपके लिए वीडियो और लेकर आऊंगा, जिस के बारे में बहुत जाए डिटेल में बताया गया है, आप एक बार चेक सरूर करना, सारे लिंक से आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर आए कार्ट के उपर क्लिक करके मिल टाएंगे या प्रीवेस वीडियो चेक कर लिए, इस वीडियो को लाइक और शेर करते हुए हमारे चैनल को भी सब्स्राइब अरके बेले के बालेजिए, ताके आप तक आने वाली वीडियो से हमेशा पॉइंट रहें, ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद